यहां से हमने आगि इसको डाउनलोड करा ठीके इसको डाउनलोड करें याइसको डाउनलोड करकिया आप इसको रण करण लूगे तो यहां भे तुमारे पहस लिखा वाएगा pypyорошо py概शन, यह python आपना रख सा command prompt यह होता है इसकी फाइल आपने वह स्टोर करानी है मतलब सेफ करवानी है अब पाइजा ने मेरे पास यह रन कर चुका है मैं इस पर जो भी लिखूँगी मेरे पास प्रेंड हो किया देकर है सबस्थ मैंने लिखा प्रेंड इंवेडिट कॉमा के अंदर हैलो तो यह मेरे पास यहाँ प्रेंड हो रहा है लेकिन यह इसी कमांड की हता के हमारे पास यहां पर फाइल पे नहीं है बहुत समय हरी एक आपने यहाँ पे आना है cmd खोलना है अपना command prompt मैने भी जो folder बनाया था हो मैंने कहा बनाया था documents में documents में मैं चली गए ठीक है अगर मैं documents की dia चेक करूँ तो मेरे में यहाँ पे python के नाम का एक folder बनावा है तो मैंने कही cd और मैंने यहाँ पे लिखा के भाई मुझे move करना है python के folder ठीक है अब मैं इस folder के अंदर क्या मौझूद है मेरे पास 8 app 1.py की file मौझूद है मुझे इसे चलाना है तो मैंने कहा python ठीक है add underscore 01.py की file को चला तो अगर इसके अंदर कुछ भी लिखा वो होगा तो यह execute कर देगा जो भी अगर हमें print करवाना है या जो भी हमारी files चल रही होगी ठीक है अभी इसने मुझे कुछ डिस्प्ले नहीं करके दिया प्रेक्टर नहीं है सही है बास अनज में आरही है मेरे पास अभी इस file के अंदर कुछ ऐसा मौझूद रही है जिसकी वजह से वो मुझे print करने को कह रहा अब मैं यहां पर आई मैंने का बाई इस file को पहले तो मैं चेक करूँ कि मेरे पास इस वाली file जो मेरे पास है इसे आप open with किसी भी editor पर कर सकते हो ठीक है notepad पर कर लो open किसी भी भी कर लो ठीक है तो मेरे पास यहां लिखावा simple print hello लिखावा और कुछ भी नहीं लिखावा ठीक है इसमें extra और कुछ आपने लिखना भी नहीं है तो command से भी हम यहां से जाके आप चला सकते हैं अच्छा simple अगर मुझे python py अगर मैं लिखूँ तो command prompt से भी आप directly इसके अंदर यहां enter हो सकते हो वापिस prompt लाने के लिए आप exit करोगे इस तरह तो exit हो जाओ आप इधर करो vs code पे करो दोनों जगा करो सेम है ठीक है command हाँ हाँ आपने जो save करना है command जो आपने save करनी वो आपने इस वाली file के अंदर save करना है ठीक है जो python की जो file है इसके अंदर आपने जो भी लिखना है वो बात समझ में आ रही अचा फिलहाल मैं आपको नॉर्माली भी बदा रही हूँ file का हम बात में देखेंगे अभी जो है वो हमारे पास यह directly हमारे पास चला यहापर चलाना मुश्किल क्यों होगा डार्र डार्र हमने अभी python यहां से select करा हमने यहां पर लिखा python और python करके open कर आप हमारे पास क्या है prompt आगे मैंने का print करो hello इसमें मुझे hello print करके दे दिया अचा अब आप यहां पर यह देखो ना कोई terminator है ना कुछ है next line अब मैं अगला इसको कहती हूँ print करना है मुझे अब मैं इसके अंदर double quotation नहीं single quotation में दे रही हूँ ठीक है और मैंने यहां पर नाम लिख दिया है अली ठीक है बास समस्य में आ रही है enter कर दिया तो single में लिखूं double में लिखूं यह दोनों सूरत में आपकी quotation क्या कर रहा है accept कर रहा है ठीक है इस पर कोई इसको फर्क नहीं पड़ता दूसरी चीज यहां पर अगर आपनी कोई अपना variable बना था ठीक है let's suppose मैंने variable बनाया A और मैंने इसको value दे दी 14 दूसरा variable बनाया मैंने B ठीक है और इसको मैंने value दी है एह मज लिख दिया है ठीक है इस तरह अब मेरे पास दोनों चीज़े मौजूदें एक integer type का और एक string type कुछ नहीं बताई है किसका data type यह एक integer यह string है कुछ भी नहीं है अब simple हमने यहां पर कहा है print करना है मुझे क्या A की value 14 आ रही है और मैंने का मुझे print करनी है किसकी value B की value तो नाम लिखा वार है तो यह normally आपका print हो रहा है इसमें पीछे data type लगानी की जरूरत नहीं है अच्छा अब A मैंने यह दे दिया 14 same A के उपर modify कर रही हूं A की value पहले A की value टीजर दी दुबारा A की value मैंने क्या कर दी है string कर दी है अब मैं print कर रही हूं A की value तो जो मैंने इसको बात में value दी है वही आपको जो है वो लेके आएगा चाहे वो integer में दी हो string में दी हो वो आपको रोकेगा नहीं सही है पहली value integer थी तो आप दूसरी string कैसे set कर सकते हो यह आपको रोक नहीं रहा आप जो दे रहे हो उसको adjust कर ले रहा है और उस last value को pick कर ले रहा है अच्छा अब मेरे पास यहाँ पर ही है ठीक है और मैं यहाँ अगर addition करा रही हूँ ठीक है इस तरह और मैंने इसको यहाँ पर print कराया और print करके मैंने यहाँ पर इसको कर दिया इसने मुझे इसका result दिया ठीक है simple इसी तरीके से मैंने यहाँ पर एक B लिया इसके साथ मैंने plus करा और inverted comma के अंदर ठीक है एक और मैंने कर दिया अब मैं इसको प्रिंट करवाना चाहरी हूँ, ठीक है, बी को, इसने मुझे कॉंटेटिनेट करके दे दिया, बाकी चीजें अदर लैंविज की ही तरह सुई है, बात समझ में आरी है, इसके अंदर कुछ चीजें आपकी इंटेंट पे बहुत मैटर करती हैं, कि आप इंटें करने के लिए डिस्प्ले उसका करने के लिए कौन सा कोड कहा शुरू हो रहा है, तो इसके अंदर भी जैवर इंटेंट मैंटर करता है, विदाव इंटेंट के साथ फर्कुल होता है, ठीक है, मैं वह आपको बता देंगे, तो क्मांड प्रॉम पे आपके पास इस तरीके से विंडूज पे आपके पैर होता है, यहां पर अभी जो हम लिख रहे हैं, वो आप इस तरीके से ही लिख रहे हैं, ठीक है, कमांड प्रॉम पर we, S पी हम लिख सके अग्जिए है, आप एक्जिट करोके वापिस आपक्का कमांड प्रॉम प्रॉम और आजाएगा, ठीक है, अब ऐसे हमने वैसे भी नॉर्मली लिखावा है अच्छा पाइफन की इंटेंटेशन जो मैं बता रही है वो इफ पे बता रही है जैसे मैंने लिखा इफ पाइफ इस ग्रेडर देन टू कंडिशन टू है ना कॉलन लगावा है इसके आगे कोई कड़ी ब्रेटिट नहीं है लेकिन मैं इधर एक स्पेस इंटेंट दे कर ही प्रिंट कराओंगी तो मेरे पास यह प्रिंट हो रहा है अगर मैं यह स्पेस खतम कर दूँ बास समझ में आ रही है मैंने यहां खतम कर दी स्पेस अब इसने मुझे क्या कह दिया इंटेंटेशन इररस इंटेंट ब्लोक वो खेह रहे है यहां पर स्पेक्ट हा कि आप एक इंटेंट दोगे आप नहीं दिया उसने एरर कर दिया आपका डिस्पले नहीं दिखा रहा है बास समझ मैं तो इसके अंदर जहां पर हमारी पास ब्राक्ट के बाद ऑड और इंट आपने लाजमी लगाना है, गायब नहीं करना है python के अंदर intentation जो है वो matter करती है very important, ठीक है नहीं करोगे error आएगा सही है variables, same अभी मैंने जैसे बनाए, x and y जो भी आप print करा लो, comment hash करके लगते हैं इसके अंदर ठीक है, कोई भी चीज आपको comment में देनी है, hash कर दो comment है, वो कहीं फ्रेंट नहीं होगा ठीक है, install python on vs code पे कर लेना extension कर लो इसकी, ठीक है यहाँ पे इस तरीके से यह terminal पे डाउन्रोड हो रहा होता है python, ठीक है, ip के kernel हमारे पास install नहीं हुआ था जिसकी विज़से हमारे पास vs code पे नहीं चलवा, ठीक है यह हमारे पास जो है खुदी ही जो है, वो हमारा adjust कर रहा होता है, ठीक है डीबग करने के लिए आप पाइस python file स्टार्ट करते है नॉर्मली लिखा हो, इस तरह हमारे पास यह hello world प्रेंट होगी है सही है यह हमारे पास है कि मुझे अगर यह print कराना है तो मैं यहाँ पे directly play करूँगी मेरे पास यह print होगी, आजएगी variables variables के अंदर यह सारी चीज़ है, as it is, as वही है, जो मैं आपको अभी बता रही हूँ कि X की एक integer value array ठीक है, तो यह इसने अली print करा दिया, इसी तरही के से casting होती है, casting में क्या होता है कि आप इसको type class करके बता रहे होते हो, तो अगर मैं इसको string type class करती हूँ, दे में number में रही हो, तो यह quotation में लेगा integer में दूँगी तो ऐसी लेगा, और ऐसी लिखूंगी तो यह मुझे क्या देगा, इस तरह देगा ठीक है, decimal में लेगा ठीक है कि decimal format में लेगा अब मैंने यहाँ इसकी values दी इसमें मुझे इस तरह adjust करा है, get type का मतलब होता है कि मैंने यहाँ पे दिया है उसकी type बदा दो, तो मैं type of x पूश रही हूँ और type of y पूश रही हूँ तो x जो है वो मेरे integer class को block करता है और y जो है वो मेरे string class को block करता है ठीक है, single और double quotation में कोई फर्क नहीं है सही है, case sensitive की बात है तो a एक अलग variable है और capital a एक अलग variable है case sensitive का मतलब है कि अगर small में आपने variable बनाया तो उसका स्कमाल भी small में होगा capital में नहीं होगा ठीक है, बात समझ भाई if का जो मैं कह रही थी न if का खेर block अभी हम कुछ कर नहीं रहे लेकिन मैं यहाँ पर if फिर भी दिखा देती हूँ if, जैसे हमने का था 5 is greater than 3, let's suppose colon लगा है ठीक है, intent दूँगी मैं एक intent मैंने दे दिया है ठीक है, intent देने के बाद मैंने यहाँ पर print करवाना है यह उसके print करता है जो हम चीज कर रहे हैं हाँ मैंने यहाँ दे दिया 5 is greater 5 is greater than 3 ठीक है आगया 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 5 is greater than 3 सेम जीज प्रिंट मैंने जाके लिख दिया 5 is greater greater than 3 अच्छा जब मैं इसे enter करूँगी तो देखो पौरण उसने मुझे यहाँ पर क्या दिया है एक एरर उठाके दिया है इंटेंट एक्सपेक्टेट था आपने इंटेंट नहीं लगाया है यह मैंने लिखा इसके साथ ही मैंने प्रिंट लग दिया यहां मैंने इंटेंट दिया था इंटेंट इंटेंट दिया है तो इसने मुझे इसका रिजल्ट दिया है अगर मैं इस पेस नहीं दूँगी तो यह मुझे एरर देगा के इसका ब्लॉक मिसिंग है या फिर आपने इंटेंटेशन नहीं करी है